खेलों को बढ़ावा देने का दम भरने वाली खटर सरकार के राज में ग्रामेंड आंचल से उठकर अगर कोई खिलाडी देश के सबसे बड़े प्रतिद्वन्दी को हरा कर गोल्ड मैंडल हासिल कर देश का नाम रोशन कर दे और उसकी होसला अफजाई में कोई भी प्रशास अधिकारी ना पहुंचे तो इससे बड़ी शर्म की बात कोई और हो ही नहीं सकते जीहां रिवाडी में उस वक्त ऐसा ही हुआ जब 13 से 17 दिसंबर तक मलेशिया में हुई द्वित्ते एशियन चैंपिनशिप में पाकिस्तान को हरा कर गोल्ड मैंडल हासिल कर रिवाडी पह रहा कि उनकी टीम में कुल 12 खिलाडी थे पिशली बार हुई चैंपिनशिप में उनकी टीम मात्र एक पॉइंट से जीत हासिल करने से रह गई थी लेकिन इस बार उन्होंने कड़ी महनत करके होंग कॉंग सिंगापूर मलेशिया और फाइनल मुकाबले में नेट बॉन में पाकिस्तान को एक पॉइंट से हरा कर जीत हासिल के इस जीत का इश्रे उन्होंने टीम के कोच को दिया जिनके आशिरवास से कड़ी महनत करके वे अपने लक्षे को हासिल कर सके वहीं उन्होंने युवावा खिलाडियों को संदेश दिया कि जीवन में कितने भी कटना ही आ तो हमारी टीम अच्छी परफॉमेंस करके कैम पच्छा लगाती है पिछली बार ही हम खड़ पोजिशन ते अपकी बार हमने काफी मैनत की प्योंकि प्रिछली बार हम थोड़े दिक्कत होगे पॉइंट से आर गई तो हमने काफी मैनत करके हम हमें जीच खेले हमने प्रिछनल में हमें आप सुनों के नाम क्योंकि जिसे हमने पाकी प्रिछन को एक प्रिट से राकर गोल्ड मेटल है जिसे हमें बहुत कुछ से पूरे पार्देश में का लेर है और हमारी फेडरेशन के जनरल सेक्टरी अर्यूम कोशिक जी ने एरपोर्ट पे हमारा वैलकम क अप्तान बुद्राम जी आपके गाउं से खिलाडी जो एक गोल्ड मेटल हसल करके लाए क्या कहेंगे जी हमें तब बड़े गर्व की बात है कि आज हमारे गाउं का नाम पैसील का नाम दिस्टिक का नाम और देश का नाम रोसन किया है इनों ने हजारे लाल जी आगाउं के खिलाडी ने गोल्ड मेटल हसल किया है क्या कहेंगे बड़ी कुछी की बात है बड़े होनार बच्चे हैं बढ़वान इनकी आगे काम्याभी दे बड़ी सुविधा इनको कम मिलती है आगाउं में कोसिस करेंगे ज्यादा सुविधा मिले